नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं किस तरह से Mobile कंपनियां Recharge के नाम पर हमारी मेहनत की कमाई में सेंध लगा देती है। जी हाँ दोस्तों, आज की video में मैं आपको एक ऐसी बारीकी के बारे में बताऊंगा जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते और ना ही आप इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों, सभी लोग आज के टाइम में Mobile यूज़ करते हैं, तो ये video आप सभी लोगों के लिए है, चाहे वो आपके परिवार वाले हैं, आपके पड़ोसी हैं, आपके रिश्तेदार हैं या आप खुद क्यों ना हो, क्योंकि सभी लोग Mobile चलाते हैं और सभी लोग किसी न किसी कंपनी का Sim कार्ड भी यूज़ करते हैं और हर महीने उनको Recharge भी करना पड़ता है। तो यहाँ इस video में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे कि किस तरह से Mobile कंपनियाँ Recharge के नाम पर आपके साथ धोखाधड़ी करती है और आपकी मेहनत की कमाई को लूट ले जाती है। यहाँ पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है दोस्तों, इस video को आप एंड तक ज़रूर देखिए ताकि जो मैं समझाना चाहता हूँ, जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो आप ठीक से समझ सकें और आप अपना पैसा बचा सकें। तो दोस्तों, होता क्या है, पहले देखिए, पहले जो एक महीना होता था वो तीस दिन का होता था, जो कि अब अट्ठाईस दिन का हो गया है। हम कोई भी Mobile recharge करते हैं तो हमारा अट्ठाईस दिन के लिए वो वैलिडिटी रहती है। अब होता क्या है, कंपनी हमें हमारी जब लास्ट डेट होती है Recharge ख़त्म होने की, उससे चार पाँच दिन पहले ही हमें मैसेज कर देती है। जैसे कि देखिए, मेरे केस में भी इसी तरह से होता है। तो अब होता क्या है, जब आपके पास देखिए आज पच्चीस तारीख है, ठीक है, आज पच्चीस तारीख है और मुझे इक्कीस तारीख से ही यहाँ पर मैसेज आ रहा है। आज की डेट में जो मैंने video बनाई है तो पच्चीस तारीख है, पच्चीस जून। अब देखिए इक्कीस जून को मुझे मैसेज आया था कि मेरा Mobile recharge ख़त्म होने वाला है या ख़त्म हो गया है, आ, मुझे तुरंत Recharge करना है यहाँ पर क्लिक करके। तो दोस्तों, हम में से नब्बे प्रतिशत लोग इसी तरह जैसे ही उनके पास चार दिन पहले या पाँच दिन पहले मैसेज आता है तो वो फटाफट Recharge कर लेते हैं, बिना कुछ सोचे कि हमारा तीन दिन बाकी है, चार दिन बाकी हैं। ज़्यादातर लोग Recharge कर लेते हैं। कुछ समझदार लोग होते हैं जो एंड दिन तक वेट करते हैं। अब देखिए, मुझे इक्कीस तारीख को मैसेज आया था, उसके बाद फिर बाईस तारीख को भी फिर मैसेज आया कि मेरा Mobile recharge ख़त्म होने वाला है, इसको तुरंत मैं यहाँ से Recharge कर सकता हूँ। तो दोस्तों, हम जैसे ही ये मैसेज देखते हैं, हम या तो दुकान पर जाकर Recharge कर लेते हैं या यहाँ पर जो हमें लिंक दिया होता है हम डायरेक्ट वहाँ से भी इसको Recharge कर लेते हैं। अब होता क्या है, देखिए, जब हमारे अट्ठाईस दिन की वैलिडिटी दी जाती है Mobile recharge करते वक्त, और जब चार दिन पहले ही हमें ये मैसेज भेज दिया जाता है, कंपनी अपनी तरफ से ये कहती है कि हम आपको इन्फॉर्म कर देते हैं कि आपका Data चलता रहे, आपका Recharge चलता, आप कंटिन्यू बने रहें। कंपनी का कहना ये होता है। लेकिन उसमें छुपी बात क्या होती है, जब वो चार पाँच दिन पहले हमें मैसेज करते हैं तो हम चार पाँच दिन पहले ही उस मैसेज को देखकर अपना फोन रिचार्ज कर लेते हैं। अब आपने ध्यान दिया होगा, चाहे आप चार दिन पहले Recharge कर ले, चाहे पाँच दिन पहले Recharge कर ले, आपको ये बचे हुए चार दिन आगे जोड़कर नहीं दिए जाते। जहाँ जिस दिन आप Recharge करेंगे उसी दिन से अट्ठाईस दिन आगे काउंट किए जाते हैं। अब अगर आप हिसाब लगाएंगे तो हर महीने अगर तीन चार तीन चार दिन इसी तरह से अगर आपको नहीं मिले या आप पहले से Recharge कर लेंगे तो साल के लगभग तीस दिन, अट्ठाईस तीस दिन आप अपना पैसा बर्बाद करेंगे, यानी कि साल के तीस दिन का जो Recharge है वो आपको एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि जब भी आपके पास कभी भी ऐसा मैसेज आए तो आपको प्लीज़ लास्ट डेट तक आप धैर्य बना के रखिए, वेट करके रखिए, क्योंकि अगर आप जितना भी पहले Recharge कर लेंगे वो Recharge आपका आगे जोड़ा नहीं जाता, वो दिन जो बचे हुए हैं वो आगे नहीं जोड़े जाते। इसका फ़ायदा पूरा कंपनियों को मिलता है और कंपनी आपको इसका कोई अपनी तरफ से फ़ायदा नहीं देती है। तो आपको ये बात समझने की ज़रूरत है कि कंपनियाँ इस तरह से ये आपके मन से खेलती है, आपको चार दिन पहले वो इंटीमेशन यानी कि इन्फॉर्मेशन के नाम पे आपको मैसेज करती है, लेकिन आप उस मैसेज को देखते ही अपना फोन रिचार्ज कर लेते हैं, चाहे वो चार दिन पहले चाहे तीन दिन पहले। तो आप लास्ट डेट तक वेट कीजिए और उसके बाद अपना Recharge कीजिए, ताकि जो एक साल में एक महीने का जो नुकसान आपको होता है या हो सकता है उससे आप बचें, क्योंकि आपकी जो पैसे हैं वो मेहनत के पैसे हैं, उसे इस तरह से वेस्ट मत होने दीजिए। तो दोस्तों ये एक सिंपल सी जानकारी थी, लेकिन इसकी बारीकियां बहुत गहरी थी। तो ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए, ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल Free होता है, आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।